किसी को भी इतना हक मत दो कि वो फैसला करे कि आपको कब हसना है और आपको कब रोना है तुम चाहते हो कि तुम्हारी आवाज किसी के रूह तक पहुँचे तो तुम्हें पुकारना भी रूह से ही होगा जो लोग आपसे सच्चे दिल से प्यार करते हैं वो आपके चहरे से ही बता देंगे कि आप खुस हो या दुखी दुखी दिल पानी से भरे गिलास की तरह होता है मामुली सी ठेस लगने पर भी छलक परता है लगती है जिनके दिल पर चोट वो आखों से नहीं रोते जो अपनों के ही नहों पाए वो आपके क्या होंगे वो किसी के भी नहीं हो सकते रिष्टा दिल से होना चाहिए सब्दों से नहीं मैं तुमसे प्यार करता हूँ ये बोलना बहुत आसान है पर इसे निभाना बहुत मुश्किल जो लोग आपसे सचे दिल से प्यार करेंगे वो कभी आपसे जूट नहीं बोलेंगे वो कभी भी आपसे कोई बात नहीं चिपाएंगे नाराजगी सब्दों में होनी चाहिए दिल में नहीं जिंदगी में तुफान का आना भी बहुत जरूरी होता है तभी तो पता चलता है कौन हाथ पकरता है और कौन साथ छोडता है किसी को अपना बनाओ तो दिल से बनाओ जुबान से नहीं आपके जीवन में एक ऐसा साथी जरूर होना चाहिए जो आपको हमेशा आगे बढ़ने के लिए उत्साहित करता रहता हो कमजोर लोग तब रुखते हैं जब वो ठक जाते हैं और विजेता तब रुखते हैं जब वो जीत जाते हैं सब दुख दूर हो जाने का कभी भी इंतजार मत करो ये मत सोचो कि सब दुख दूर हो जाने पर आपका मन प्रसन न हो जाएगा ये आपकी गलत फेहमी है मन को प्रसन रखिए सब दुख दूर हो जाएंगे का माल की चीज है ये भरोसा नहीं आप जल्दी किसी दूसरे पर कर सकते और नहीं कोई दूसरा आप पे कर सकता इस दुनिया में अगर सबसे सस्ती कुछ मिलती है तो वो है धोखा जिस रिष्टे में विश्वास है वहीं प्यार है सुकून है खुसिया है समरपन है यदि कोई बार-बार आपसे चिटिंग कर रहा है यदि कोई आपको बार-बार धोखा दे रहा है आपसे जूट बोल रहा है तो बेहतर होगा कि आप उनसे दूर हो जाओ और अकेले ही खुसरो मैं यही कहूंगा तो मैं आसा करता हूँ कि आप इन बातों को जरूर समझ गए होंगे